हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का आपके अपने YouTube channel maths by Jitendra Kumar में स्वागत है। हम मैकेनिक्स में फ्रेम ऑफ रेफरेंस पढ़ रहे हैं और हमारी एक्सरसाइज फर्स्ट चल रही। पिछले टर्न पे चार तक क्वेश्चन हो गए थे। चलिए क्वेश्चन नंबर अब फाइव देखिए। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फाइव में देखिए क्या दिया। A bird is seen at a tree on a tree and its position is given by nine eight seven in a stationary frame S. एक चिड़िया, ठीक है, एक चिड़िया किस पर बैठी है, किस पर दिखाई देती है, एक पेड़ पर दिखाई देती है, जिसकी पोजीशन, ठीक है, स्टेशनरी फ्रेम में कितनी दे रखी, नौ आठ सात दे रखी। ठीक है, आगे पढ़िए। S dash is a another frame, S dash कोई हमारा दूसरा फ्रेम है, मूविंग विद वेलोसिटी, जो किस वेलोसिटी से चल रहा, टेन मीटर प्रति सेकंड। ठीक है, अलोंग किसके चल रहा, वो एक्स एक्सिस के अलोंग चल रहा, ऑफ फ्रेम एस। ठीक है, initially frame S and S dash are coincidental, coincident. ठीक है, जो प्रारंभिक अवस्था थी, तो प्रारंभिक अवस्था में जो एस एस डैश कैसे थे, कौन, ठीक है, कोइंसिडेंट थे, यानी कि संपाती थे, एक दूसरे के संपाती कैसे होते हैं। मान लिया एक फ्रेम हमारे पास ये है, ठीक है, तो इनिशियली पोजीशन ये मान लिया हमने एक्स है, वाई है और ये ओ है। ठीक है, इधर को चलिए जेड मान लीजिए, इधर को कितना मान लीजिए जेड। इस फ्रेम को हमने क्या मान लिया, ये ओरिजिन ओ मान लिया, इसको फ्रेम का नाम दिया हमने एस। तो जो इनिशियली पोजीशन है, सीधा खींच लीजिए इसको एक्स, जो इनिशियली पोजीशन है यानी कि एस और एस प्राइम दोनों एक दूसरे के कोइंसिडेंट हैं, यानी कि वो इसी के ही ऊपर है। ठीक है, आ, तो क्या दे रखा है इन्होंने, एस और एस डैश कैसे हैं, ठीक है, इनिशियली इनिशियली फ्रेम्स एस और एस डैश कैसे हैं, कोइंसिडेंट हैं, and as the frame S dash proceed further from origin O of S the bird fly off the tree with uniform velocity 15 metre प्रति सेकंड रिलेटिव टू एस। ठीक है, तो एक जो चिड़िया उड़ती है, ठीक है, किस वेग से उड़ती है, 15 मीटर प्रति सेकंड के वेग से उड़ती है, किस डायरेक्शन में उड़ती है, ओ एक्स की डायरेक्शन में उड़ती है। ठीक है, then find the velocity of the bird. तो एस डैश से हमें क्या बतानी, उसकी स्पीड बतानी। तो ये मान लिया हमने एस डैश यहाँ पे आ गया ही। देखिए दो फ्रेम है यहाँ पे, दो फ्रेम है, एक फ्रेम एस है, ठीक है, इसको यहाँ पे क्या मान लीजिए वाई डैश, किसके अलोंग चल रहा मान लिया ये, इसको मान लीजिए जेड डैश, और इसी के ऊपर क्या मान लीजिए, चलिए एक्स डैश मान लीजिए। दूसरा फ्रेम क्या मान लीजिए, चलिए ये एक्स डैश।
तो ये जो फ्रेम है, दूसरा हमारा फ्रेम क्या है, हमारा फ्रेम एस डैश है। दूसरा फ्रेम कौन सा है हमारा, एस डैश है, जो किस वेग से चल रहा, किस वेग से चल रहा है, इसका वेग दे रखा उन्होंने, वी का मान दे रखा, किस वेग से चल रहा है, अलोंग ओ एक्स के चल रहा है ये टेन मीटर पर सेकंड के वेग से चल रहा। किस वेग से चल रहा है, टेन मीटर प्रति सेकंड के वेग से चल रहा, ठीक है। तो इन्होंने क्या कहा, find the velocity of the bird as seen in frame S dash. S dash से जो चिड़िया देखी जाती है उसकी हमें क्या बतानी, चिड़िया की स्पीड बतानी, किस स्पीड से उड़ रही वो। भाई एक बात देखिए, आपको मालूम ही होगा, जैसे मान लिया ये हमारा जो फ्रेम है, इनिशियली फ्रेम है, ये स्थिर है और ये हमारा किस वेलोसिटी से चल रहा, we velocity से चल रहा। ऐसे मान लीजिए ये फ्रेम मान लिया, आ, ये फ्रेम मान लिया पृथ्वी पे है ये, और ये हम एक फ्रेम हमारा बस में है, एक फ्रेम हमारा किसमें है, बस में है, और बस हमारी किस वेग से चल रही, टेन, ठीक है, टेन मीटर प्रति सेकंड के वेग से चल रही है। किस वेग से चल रही है, टेन मीटर प्रति सेकंड के वेग से चल रही बस। और एक चिड़िया जो हमें ट्री यानी कि किस पे दिखाई देती है, किस पे पोजीशन पे दिखाई देती है वो, ठीक है, एस फ्रेम में दिखाई देती है। आ, पहले जो पोजीशन थी उसकी कितनी थी, नाइन एट सेवन थी, ठीक है। और फिर वो उड़ना प्रारंभ कर देती है, उड़ना प्रारंभ कर देती है किस स्पीड से, पंद्रह की स्पीड से उड़ना प्रारंभ कर देती है। कितनी स्पीड से उड़ना प्रारंभ कर देती है, पंद्रह मीटर प्रति सेकंड के वेग से। भाई एक बात देखो, आप लोग बस में बैठे हुए जा रहे सड़क पे, ठीक है, तो सड़क पे जो फ्रेम है हमारा वो इनिशियल फ्रेम है, जो सड़क पर फ्रेम बना हुआ स्थिर है ये सड़क क्योंकि स्थिर होती है, O X O Y O Z, तो कैसा है ये स्थिर फ्रेम है, कहाँ पे है ये, सड़क पे है ये, ठीक है। और हम किसमें बैठे, मान लिया बस में बैठे, तो बस में हमने एक फ्रेम बना लिया जो बस किस स्पीड से चल रही, ठीक है, जो बस में फ्रेम बना हुआ उस फ्रेम का नाम क्या दिया हमने, X dash Y dash Z dash. तो बस किस स्पीड से चल रही है, बस किस स्पीड से चल रही है, टेन मीटर प्रति सेकंड के वेग से चल रही है, ठीक है। मान लिया तुम्हारे साइड से एक बाइक तेजी से निकल जाए, भाई ये किस स्पीड से चल रही, दस की स्पीड से चल रही। तुम्हारे साइड से कोई बाइक, ठीक है, बीस की, ठीक है, ये तो दस की स्पीड से चल रही, बाइक मान लिया बीस की स्पीड से निकल गई तुम्हारी साइड से, तो तुम्हें जो बाइक है वो किस स्पीड से चलती हुई प्रतीत होगी। भाई दस की स्पीड से तुम जा रही, बीस की स्पीड से बाइक जा रही, तो आपको जो बाइक नज़र आएगी वो दस की स्पीड से नज़र आएगी। क्यों आएगी? क्योंकि भाई तुम किस वेग से चल रहे, तुम चल रहे दस मीटर प्रति सेकंड के वेग से, और बाइक किस वेग से जा रही, बीस की स्पीड से जा रही। तो ये बीस में से ये घटा के, ठीक है भाई, एक तरीका तुम्हारा ये है, तुम मान लिया सड़क पर खड़े, तुम्हारी साइड से चालीस की स्पीड से बाइक निकल गई तो तुम्हें चालीस की स्पीड से ही नज़र आएगी। भाई मान लिया तुम बस में जा रही और तुम्हारी साइड से बस जा रही, तुम्हें ऐसा लगेगा ये धीरे धीरे क्रॉस करती है उसको, तो स्पीड तो ज़्यादा होती है पर कैसी प्रतीत आती है वो, कम प्रतीत आती है उसकी स्पीड, ठीक है। तो जो हमें बर्ड की क्या निकालनी, वेलोसिटी निकालनी, ठीक है, किस फ्रेम में देखते हुए निकालनी, एस डैश में, यानी कि बस में बैठे हुए देखते हुए तुम्हें उसकी स्पीड बतानी। तो वो किस स्पीड से जा रही, पंद्रह की स्पीड से जा रही, और तुम किस स्पीड से चल रही, दस की स्पीड से चल रही, तो तुम्हें जो प्रतीत होगी, ठीक है, किस स्पीड से, भाई ये तो दस की जा रही और ये किस स्पीड से उड़ रही, पंद्रह की स्पीड से, तो पंद्रह माइनस दस तुम्हें किस स्पीड से जाते हुए नजर आएगी, वो चिड़िया पाँच की स्पीड से उड़ते हुए नजर आएगी, ठीक है। तो यही निकालना है इसमें हमें, ठीक है, फर्स्ट पार्ट में तो यही निकालना, ठीक है, किसकी वेलोसिटी निकालनी हमें। चलिए हमें जो वेलोसिटी दे रखी है इन्होंने, सॉल्यूशन कर रहे हैं हम किसका, फर्स्ट पार्ट का सॉल्यूशन कर रहे हैं। सॉल्यूशन किसका कर रहे हैं, फर्स्ट पार्ट का। ये वेलोसिटी चलो v मान लीजिए, लेट v बराबर कितना, टेन मीटर पर सेकेंड, और इसको u मान लीजिए, u बराबर बड़ी, ठीक है, जो चिड़िया उड़ रही किस वेग से उड़ रही, पंद्रह मीटर प्रति सेकंड के वेग से उड़ रही। हमें वेलोसिटी निकालनी, तो लिखने क्या लिख देंगे, दी वेलोसिटी, क्या निकालनी हमें, वेलोसिटी निकालनी, वेलोसिटी किसकी निकालनी, ऑफ the bird की निकालनी, ठीक है, एज सीन, एज सीन जो कहाँ से देखी जाती है, इन फ्रेम एस डैश से देखी जाती है, तो वो इक्वल किसके आ जाएगी, u minus we आ जाएगा। u का मान कितना, पंद्रह माइनस दस बराबर कितना आ जाएगा, पाँच मीटर प्रति सेकंड के वेग से हमें वो उड़ती हुई नजर आएगी। तो सिंपल सा क्वेश्चन है ये, ठीक है, तो ये नोट कर लीजिए, ठीक है। इसके बाद हम इसका सेकंड पार्ट करेंगे, ठीक है, कौन सा पार्ट करेंगे इसके बाद, सेकंड पार्ट। चलिए अब सेकंड पार्ट देखिए इसका, find the position of the bird in S dash. Position किसकी निकालनी, बर्ड की निकालनी, किसमें निकालनी, एस डैश में, आफ्टर टू सेकेंड, ठीक है, आफ्टर टू सेकेंड, दो सेकेंड के बाद पोजीशन निकालनी। तो चलिए सॉल्यूशन देखिए, सेकंड का सॉल्यूशन देखिए, ठीक है। तो इसमें हमें पहले पोजीशन मान लेंगे इसकी, इफ, ठीक है, if position of the bird, if position of the bird in frame S, ठीक है भाई, ये जो पोजीशन दे रखी है वो तो तब दे रखी तब वो स्थिर है, ठीक है। तो if the position of the bird in frame S after two seconds, after two seconds is X Y Z, हमने ये मान लिया, ठीक है, पोजीशन किसकी, बर्ड की, ठीक है, कौन से फ्रेम में, एस में, दो सेकंड बाद, तो दो सेकंड बाद उसकी पोजीशन कितनी हो जाती है, एक्स वाई जेड हो जाती है, कितनी हो जाती है, एक्स वाई जेड। Then किस स्पीड से चल रही वो बर्ड, किस स्पीड से उड़ रही, पंद्रह की स्पीड से उड़ रही। तो ये बताइए इसमें जो वैल्यू आ जाएगी हमारी, ठीक है, x का यदि हम मान निकाल लेंगे, then x का मान निकाल लेंगे तो कितना आ जाएगा वहाँ से, nine plus V T, V का मान कितना पंद्रह और टी का मान कितना दो। किसके अलोंग उड़ रही वो, किसके अलोंग उड़ रही, एक्स एक्सिस के अलोंग उड़ रही, ठीक है, ओ एक्स की डायरेक्शन में उड़ रही, तो वहाँ से y का मान कितना आ जाएगा, वो तो उतना ही आ जाएगा, नौ ही आ जाएगा। और यदि z का मान देखा जाए तो कितना आ जाएगा, सात ही आएगा। तो x का मान कितना आ गया, बोलिए, x का मान कितना आ गया, नौ प्लस तीस, ठीक है, तो कितना हो जाएगा ये उनतालीस हो जाएगा। Y बराबर कितना हो जाएगा, नौ हो जाएगा। Z बराबर कितना हो जाएगा, सात। अब हमें पोजीशन निकालनी बर्ड की, लेट ये पोजीशन मान लीजिए, let x dash, S dash में निकालनी ना दो सेकंड बाद, let x dash y dash z dash be the position, be the position of the bird, of the bird in S dash, ठीक है, after two seconds, after two seconds, then तब बताइए एक्स डैश का क्या फॉर्मूला होता है, then we have, then we have x dash बराबर बोलिए आ, कितना होता है, x minus V T, Y dash बोलिए ठीक है, वाई डैश बराबर वाई और जेड डैश का मान बोलिए, जेड डैश का मान तो किसके बराबर आएगा, जेड के। ठीक है, चलिए वैल्यू रख दीजिए, नीचे तो शायद जगह थोड़ी सी कम है ना, चलिए उस साइड में थोड़ी जगह है, इस साइड में थोड़ी जगह इधर कर देता हूँ। हाँ, एक्स डैश बराबर ये यू टी आएगा, क्योंकि एक्स डैश, ठीक है, जो हमारा एस डैश है वो किस स्पीड से चल रहा, आ, यू की स्पीड से चल रहा, और यू का मान बताना कितना था, ठीक है, ये था कितना, ठीक है, तो टेन आएगा ये, या इसको we one मान लो, चलो क्या कह दो इसको we one कह दीजिए सपोज। ठीक है, तो बताइए कितना आ जाएगा। चलो यहाँ ही देखो, आ गए यहाँ पे देखो एक्स डैश बराबर एक्स का मान बताना कितना, thirty nine minus V one देखना दस, ठीक है, टी का मान कितना दो, और वाई डैश बराबर किसके आ जाएगा, वाई डैश तो उतना ही आएगा, वाई वाई कितना नाइन ही आएगा, और जेड डैश कितना आ जाएगा सेवन ही आएगा। तो कितना आ गया एक्स डैश बराबर बीस घटा देंगे तो कितना आ जाएगा उन्नीस, वाई डैश बराबर नौ और जेड डैश बराबर कितना सात आ जाएगा। ठीक है, जेड डैश बराबर कितना आ जाएगा सात आ जाएगा। ठीक है, करिए, या फर्स्ट पार्ट में वी मानना था तो वी लिख देना, इसको वी मानना था फर्स्ट में शायद। ठीक है, तो ये हमारी क्या आ गई रिक्वायर्ड पोजीशन आ गई, क्या आ गई उन्नीस नौ सात। तो लिख देना the required position of the bird in S dash is उन्नीस कोमा नौ कोमा सेवन, ब्रैकेट में लिख देना। ठीक है, चलिए एक्सरसाइज तो तुम्हारी कंप्लीट हुई। अब तुम लोग ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देखिए। चलिए ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देखिए, बुक अपना सामने रखिए, पेज नंबर एम इलेवन है ये। ठीक है, एम इलेवन पे देखिए पहला question, the frame of reference in which Newton's law of motion are valid is known as. ठीक है, the frame of references, ठीक है, इन विच जिसमें Newton's law of motion are valid, ठीक है, तो जिस फ्रेम ऑफ रेफरेंस में न्यूटन का प्रथम नियम वैलिड होता है उसको हम क्या बोलते हैं, इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस बोलते हैं। उसको हम क्या बोलते हैं, इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस। तो कौन सा ठीक है इसमें, ए पार्ट सही है इसका। सेकंड पार्ट देखिए, the frame of reference in which Newton's law of motion are not valid is known as non inertial frame of reference बोलते हैं उसको। ठीक है, तो कौन सा पार्ट सही है, बी पार्ट सही है। बुक सामने रखिए।
ठीक है भाई, जिसमें जिस फ्रेम ऑफ रेफरेंस में न्यूटन्स, ठीक है, Newton's law of motion valid नहीं होता तो उसको हम क्या बोलते हैं, नॉन इनर्शियल, है ना। चलिए इसके बाद थर्ड क्वेश्चन देखिए, inertial frame of reference is also known as, जो इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस होता है उसको क्या और क्या कह सक क्या और कहते हैं उसको, ठीक है, unaccelerated frame of reference, non accelerated frame of reference, तो दोनों ही बोलते हैं, तो बोथ ए एंड बी। तो कौन सा पार्ट है इसका, सी पार्ट है भाई। जो इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस होता है उसको हम किस नाम से और जानते हैं, अनएसिलरेटेड फ्रेम ऑफ रेफरेंस या non accelerated frame of reference से जानते हैं। तो उसका बोथ आएगा, दोनों ए और बी, इसका मतलब कौन सा पार्ट सही है इसका, सी पार्ट सही है। In an inertial frame of reference of a body move with velocity, ठीक है, यानी कि इनर्शियल फ्रेम, ठीक है, in an inertial frame of reference a body move with velocity uniform, तो कौन सा पार्ट है, ठीक है, तो एक समान वेलोसिटी होती है उसकी, तो कौन सा पार्ट सही है इसका, फोर का बी पार्ट सही है, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, ठीक है, क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, यूनिफॉर्म तो होती है, वैसे जीरो भी होती है, सी होना चाहिए, दो दे रखे, दो पार्ट फोर में भाई इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस में a body moves with velocity, या तो जीरो होती है यूनिफॉर्म होती है, सी आना चाहिए वैसे तो। देखते हैं फोर का, फोर का सी सही है, बिल्कुल सी आएगा। यूनिफॉर्म तो होती है, जीरो भी होती है, तो दोनों आएंगे। चलिए फिफ्थ क्वेश्चन देखिए, in an inertial frame of reference the acceleration of a body, acceleration uniform होता है, इनर्शियल फ्रेम में एसिलरेशन कैसा होता है, यूनिफॉर्म, तो पांचवे का बी पार्ट सही है। गैलीलियन वन ऑफ these, अच्छा गैलीलियन ट्रांसफॉर्मेशन इक्वेशन बतानी, which one of these Galilean transformation equation, तो ट्रांसफॉर्मेशन इक्वेशन बतानी कौन, तो गैलीलियन ट्रांसफॉर्मेशन इक्वेशन आपने पढ़ी है, क्या पढ़ा था आपने, एक्स डैश बराबर x minus v t, y dash बराबर वाई, जेड डैश बराबर जेड और टी डैश बराबर किसके होता है, टी के। तो ये जब फ्रेम किसके अलोंग चल रहा हो, ठीक है, किस डायरेक्शन में चल रहा हो, ओ एक्स की डायरेक्शन में चल रहा हो, तो ये होती है। तो कौन सा पार्ट सही है हमारा, सिक्स का सी पार्ट सही है, ये वाला सही है। सेवन देखिए, which one of these inverse Galilean transformation equation, तो इनवर्स गैलीलियन ट्रांसफॉर्मेशन इक्वेशन बतानी, तो इनवर्स गैलीलियन क्या होती थी, x बराबर x dash plus v x t, y बराबर y dash plus v y t, Z बराबर जेड डैश, ठीक है, वी जेड टी और टी डैश बराबर टी या टी बराबर टी डैश। तो देखना कौन सा सही है, इनवर्स गैलीलियन सातवें का ए सही है, ए में दे रखा है, तो कौन सा पार्ट सही है, ए पार्ट सही है, तो ए बिल्कुल ठीक है। इसके बाद vector form of Galilean transformation equation, ठीक है, तो ये ऑप्शन दे रखे, तो इनमें जो होता है वैसे आर डैश बराबर आर डैश बराबर होता है R vector minus V vector T, ठीक है, यहाँ से भी थोड़ा देख सकते हैं, ठीक है। तो वेक्टर फॉर्म में हमें क्या बतानी, ठीक है, गैलीलियन ट्रांसफॉर्मेशन बतानी, तो R dash vector, R dash vector बराबर किसके होता है, आर वेक्टर माइनस, ठीक है, वी वेक्टर टी के बराबर होता है। कौन सा पार्ट सही है इसमें, इसका बी पार्ट सही है, ठीक है। गैलीलियन वेलोसिटी इक्वेशन is, तो गैलीलियन वेलोसिटी भी बतानी हमें, तो गैलीलियन वेलोसिटी मैंने क्वेश्चन भी कराया अभी ये, ठीक है, अभी तो कराया। अच्छा we dash आएगा यहाँ पे, तो बराबर किसके होती है, you minus we के बराबर होती है ये, ठीक है। तो नौवे का कौन सा सही है, सी पार्ट में दे रखा है, तो इसका सी पार्ट सही है। Question number ten, question number ten, if a particle is at rest in a frame moving with uniform velocity v, it appears to move with velocity. तो ये कह रहा भाई एक पार्टिकल रेस्ट में है और एक फ्रेम चल रहा है, तो उसको भाई जैसे मान लिया तुम बस में हो, आप बस में जा रहे हो किसी स्पीड से, और एक मान लिया पेड़ खड़ा, तो जिस स्पीड से तुम जा रहे होंगे तो पेड़ तुम्हें वापस पीछे को उसी स्पीड से नज़र आएगा जाता हुआ, ठीक है। भाई तुम बस में जा रहे, ठीक है, बस में जा रहे, मान लिया रास्ते में कहीं ये पेड़ खड़ा, तो जिस स्पीड से तुम आगे की ओर जा रहे होंगे तो उसी स्पीड से तुम्हें पेड़ पीछे की ओर नज़र आएगा। तो किस स्पीड से जा रहे हैं उसमें क्वेश्चन नंबर टेन में we speed से जा रही है, तो वो जो प्रतीत होगी वस्तु किस स्पीड से पीछे को नज़र आएगी, माइनस we speed से आएगी, ठीक है, मतलब पीछे की ओर आएगी तो माइनस we आ जाएगा इसका। वी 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 वेग से आगे चल रही तो पीछे को नज़र आएगी, ये इसका मतलब किससे, माइनस we वेग से। तो दसवीं का कौन सा सही है, बी पार्ट सही है, माइनस we vector आएगा। क्वेश्चन नंबर चलिए इलेवन देखिए, the relation between the acceleration of a particle in two inertial frames moving with a constant relative velocity is. तो ये बताना इसमें हमें रिलेशन बताना कि इसमें एक्सेलरेशन में दो फ्रेम्स हैं moving with constant relative velocity is, तो ए डैश बराबर ए डैश वेक्टर बराबर ए वेक्टर के होता है, दोनों बराबर होते हैं, दोनों एक्सेलरेशन कैसे होते हैं, बराबर होते हैं, ठीक है। तो ए डैश वेक्टर बराबर किसके आएगा, ए वेक्टर के आएगा।
ठीक है, ट्वेल्व क्वेश्चन देखिए, if L and L dash are the length of the rod in two inertial frame, one at rest and other moving with uniform velocity relative to first, then by using Galilean transformation से बताइए कौन सा ऑप्शन आएगा। L बराबर L डैश, L बराबर two L dash, L dash बराबर two L, none of these. तो L बराबर L डैश होता है, किसके बराबर होता है, L बराबर L डैश। ठीक है, इसके बाद thirteen, in two inertial frame moving with uniform relative velocity then law of conservation, ठीक है, of linear momentum in two frames under G T, G T मतलब गैलीलियन ट्रांसफॉर्मेशन, is invariant होती है ये। ठीक है, तो क्या आएगा इसमें, इनवेरिएंट आएगा। फोर्टीन फिफ्टीन दोनों क्वेश्चन है, ये मैंने करा चुका इन क्वेश्चनों को, तो, तो ये हो जाएंगे। तो ये चैप्टर आपका समाप्त हुआ। तो ऑब्जेक्टिव सारे आसान ही ऑब्जेक्टिव है ये। ठीक है, एग्जाम्पल्स भी करा दिए मैंने, क्वेश्चन भी करा दिए, तो ये चैप्टर आपका कंप्लीट हो चुका। तो इसकी वीडियो, ठीक है, यूट्यूब पे तो यहाँ तक ही आएंगी, जो इससे आगे आपको वीडियो, ठीक है, लेनी होंगी तो आपको एप्लीकेशन पे मिलेंगी, Pcm guru एप्लीकेशन पे, ठीक है, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा। ठीक है, तो Mechanics की जो कंप्लीट वीडियो मिलेंगी आपको Pcm guru एप्लीकेशन पे मिलेंगी। ठीक है, जो फीस होती है, जो दोनों बुक की मैंने फ़ीस आपको पहले भी बता रखी, बारह सौ रुपये पर बुक होती है, और यदि तुम दोनों बुक की एक साथ जमा कराओगे तो केवल आपको, ठीक है, दो हज़ार पे करनी होगी। ठीक है, तो आपको दोनों बुक में ऐड कर लिया जाएगा। ठीक है, तो आपको दोनों बुक में ऐड कर लिया जाएगा। तो डायरेक्ट तो आप वहाँ से परचेज़ नहीं कर सकते, तो इस तरह का ऑप्शन अभी एप्लीकेशन में अवेलेबल नहीं है कि डायरेक्ट वहाँ से परचेज़ कर लीजिए। तो आप हमारा कोर्स परचेज़ करने के लिए इस नंबर पर व्हाट्सअप मैसेज करें, nine six nine zero double two double four double eight. ठीक है, तो यहाँ पे आपको जानकारी दे दी जाएगी किस तरीके से आपको बैच में ऐड हों, ठीक है, ऐड किया जाएगा। ठीक है, तो वैसे तो इस नंबर पे आप जब पूछेंगे तो आपको बता दिया जाएगा या क्यू आर कोड दे दिया जाएगा, उस पर आपको फ़ी पे करनी होगी, और फ़ी पे करते ही पाँच मिनट, लगभग पाँच मिनट में आप बैच में ऐड हो जाते हैं। ठीक है, तो चलिए ये चैप्टर तुम्हारा कंप्लीट हुआ। तो आगे की वीडियो आपको एप्लीकेशन पे मिलेंगी, रेगुलर वीडियो मिलेंगी। ठीक है, तो वहाँ पे रोज़, ठीक है, रोज़ाना क्लास होती है, ठीक है, लाइव क्लास होती है। तो जो हमारी डिफरेंशियल इक्वेशन चल रही वो सुबह नौ बजे चल रही, और जो हमारी ये Mechanics वाली बुक है इसकी आपको कंप्लीट वीडियो ही दे दी जाएंगी, तो आप लोग उनको, ठीक है, जितने कम से कम टाइम में करना चाहो कम से कम टाइम में कंप्लीट कर सकते हो, ठीक है। तो चलिए बाकी हम नेक्स्ट टर्न पे करेंगे, ठीक है। Thank you very much.